कौरा लगने लग गया इस शेयर में तो मतलब भारिश अभी नहीं पड़ेगी तो इस टाउन यार पल-पल में यहां का मौसम जो चेंज हो खुला संड बनके में बीस रोड पे भी थोड़ी थोड़ी देर के लिए जा सकते हैं यह गाई इस क्या हाल है सुभी काई यह व्यूप यू अर गुड मैं हो रोहिट सो वेलकम बाक टू दी वीडियो तो नहीं दाल का ओफ सीजन के स्तरीका का है आज कल लिट सी फिलाल अभी मैं हूं खड़ी बजार में तो घूमते हैं और कैसा मौल हो रहा है ओफ सीजन में तो शुरू करते हैं आज की वीडियो श फोड़ा स्ट्रगल टाइम होता है लेकिन फिर भी सीजन में सब लोग कमाई लेते हैं लेकिन आजकल जो बड़िया खाली-खाली सा मौल देख रहा है अगे तो लंडन फॉग लगता है जब तक या नहीं वह भी देखते हैं टेम्परेचर की भी बात कर लेते हैं फिलाल इस वक्त 19 डिग्री के आसपास और शाम को जा रहा है यह 17 डिग्री के आसपास फंड विल्कुल नहीं हो रही है और उमस जादा हो रही है यार करमेटी जड में निकला हो खेर जिते भी प्लेंस वाली इरिया मां बारिश होती ह लेकिन वैसी भायानक वाली उमस नहीं है यहां पर शाम को भी टीशेट टीशेट में काम चल जा रहा है फिलाल अभी क्या कि बादल लगे में और सन है ठीक उपर तो थोड़ा सा वो गर्मी नहीं होती उमस समझी गए हो वैसे कुछ मौल हो रहा है नगरबालिका के पास मुझे समेशेके तो बहुत है चाहिता है यह मुषण जोगहा है ना दरने को हना शेयर का, कि यह पर की टीशिय। लेक साइट के आए कि एक लाउड्स जो है जो बादल है वो आए आते वे दिख रहे हैं अभी हो सकता है कि कौरा अपनी आगोश में शहर को ले ले ये भी हो सकता है अभी कुछ नहीं पला फिलाल तो भी साफ साफ से दिख रहे हैं लेकिन अलका कौरा आने लग गया है बजार करने कोई टूरिस्ट आएं और बोटिंग के लिए मतलब जाएं लेक साइड आते जो ठंडी हवाँ चल रही है वह मज़ा गया लेक से डारीक्ट हवाँ फ्रेश एर फ्रेश एर फ्रेश एर वह भी लेक की फ्रेश एर क्या यह बात है केरवेसे सुनसाने तना ज्याद लेकिन अभी तक पहुचा नहीं है अगर पहुच जा तो कितना अच्छा है ना दुबारा से ये पूरा अपनी आगोश में शेहर को ले लेगा कोहरे में अच्छा लगता है लंडन फॉग नहीं ताल शेहर में इसी टाइम पहुता है मौनसून टाइम पर ही तो वैसे करते हैं मौलरोड की तरफ को चलते हैं खेर मैं बोर्ट हाउस क्लब की तरफ से निकल रहा हूँ ये अंदर मुझे कुछ वीवस थे मुझे पूछ रहे थे कि हमें अंदर बोर्ट हास क्लब के तो कैसे जाए जा सकता है वैसे इसी अंटरी फीस लेगे व MON कि मेंद नहीं हो तो तो अ पेंडिंग की मतलग क्या रेट है दोड़ाइसो रुपे शायद पड़ता है ये पर परसन उसके बाद फिर आप अंदर जाके एंजॉय कर सकते हो अच्छा है अंदर काफी बार में भी जा चुका हूं मेरे यहां के एक फ्रेंड है जो मेंबर हैं तो उनके दूरू से गया था अगर आप मेंबर के फ्रेंड होता आप शायद नहीं पड़ती है तो देखो यह पीछे कंपनी बाग भी दिख रहा है कंपनी गाडेन मौल रोड की शुरुवात पर आगया हूं मलिताल अभी ऐसा करते हैं लोगर मौल रोड की तरफ से चलते हैं आगे को आज बीडी नहीं पेड़ हैं सारे जितने दिख रहे हैं चिनार का पेड़ अगर आपको कैसे समझाओं कश्मीर गए हो तो इन ट्रीज की आद आ जाएगी और मोहबते फिल्म देखी हो तो वह ब्राउन रंके जो उड़ते हैं ना तो यह है हो चिनार के पेड़ तो यह ब्रिडिश जब आए हैं तो हर सीजन में के कलर कंग होते हैं फर मिन अफम जर्व इंड में आ गया है बाकी होटल बहुत से लोग पो गोंड है कि हजा Garr जो महेंगे वाले होटल वह जार रुपए में देंगे ऐसा नहीं होगा कम बजट वाले होटल थोड़ा सर्च करना पड़ेगा बस नो पार्किंग लगा लेकिन कार भी तो होने चाहिए पार्किंग के लिए और सीजन में तो यह बहुत अटाया जा सकते हैं क्योंकि भीड इत पड़ा और जिख जीक करते हैं कि लोगों को 700 रुपे में मॉल रूड में मॉल रूड में होटल मिल जाता है बहुत से लोगों को मैंने देख आए लिटरल है लोग मुने कमेंट करते हैं भाई मॉल डोड में लेक पेसिंग होटल था यार मैं रुका अराम से मास तेख़ए साथ सो रुपे में रुका था यहीं मज़ा है यार शहर का वैसे यहां के मौसम का लुथ उठाने के लिए लोग दूर दूर से आते हैं थोड़ा बहुत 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 अगर आने वाले दिनों में कुछ ऐसा होगा दो बार तो खैर मेरे जरिये सभी को पता गया है और अब बड़ी तेजी से बढ़ रहा है आगे को देखो दिस इस ब्यूटी ऑफ दिस टाउन यार पल पल में यहां का मौसम जो चेंज होते रहता है ना ठीक है जब तक हमें बारिश ना पड़े खेर क्लाउड लगने लग गया तो बारिश नहीं पड़ेगी तो य हम लोग भी थोड़ा बहुत हलका-फुलका एक-एक मतलब पल गंटे की खबर हमें पता लग जाती है अगर कौरा लगने लग गया तो बारिश अभी नहीं पड़ेगी थोड़ी मतलब जब तक कौरा चठन नहीं जाता क्योंगि घने कौरे में बारिश नहीं पड़ती है य यार देखो किस तरीके सा आ रहा है यार बहुत तीजी से बढ़ रहा है अब तो ये कोहरा देखो अपनी आगोश में शहर को ले लेगा इधर तो खेर गायबी हो गई देखो पूरा ही धुंद में इधर देखो हलका हलकी किसी गंटिया बजिरियों जो होती है इनका नाम में हो गया है हो एक चीज कि life में perfect होना भी ज़रूरी नहीं है हर चीज में perfect नहीं होते है यह मेरी मेरी अपनी philosophy में हिलोरी nin है कि हर चीज एकडम wszystko एक दम फाइन हो जाओके तो हर चीज में मजा नहीं आता है थोड़ा सा सिली हो जाएगा थोड़ा इंजॉय करना है मौसम को और वेदर को इंजॉय करते हैं जो लोग नहीं ताल शेयर बाहर रहता है उन्हें मेरी वीडियो देखे तो बहुत जादा नोस्टेलिया डाई हो ज दिखते हैं कि हम बच्चपन में यहां जाये करते थे बच्चपन में ऐसा खेलते हैं वह बहुत जा चुके हैं बहुत से लोग आउट ओफ इंडिया हैं तो वह इन वीडियो के थूरू से अपनी मैमोरी जे रीक्रियेट करते हैं बहुत से वीवस ऐसे जो शेयर घूम के च जो हुआ ओपखियर करते हैं कि हम यहां पर ते हार हम यहीं तो थे हिग्जाग तो बड़ा अच्छा सा लगता है मैं सामने जो मैजिक क्रियेट हो रहा है न कोहरों से बर से मतलब वह होतिकर मशा सुए पल-पल में आ रा है कोहरा जा जा रहा है łat। तो यह हे जा करना है चेनल को लाइक सस्क्राइब जो सस्क्राइब वाला बटन है उसे तोड़ो मोड़ो जोड़ो जो भी करो दबाना जरूर मिलेंगे आप से कोई और वीडियो में रफ्ता के लिए टेरा पुशुम